नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे खास खबर पर। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने सोमवार को लोकसभा में 2021 और 2022 का आम बजट पेश किया। स्वास्थ्य पर 2.38 लाख करोड़ रुपए के रिकॉर्ड बजट में डॉक्टरों के चेहरे पर खुशी लाई है। पहली बार जीडीपी का दो फीसदी बजट स्वास्थ्य पर खर्च होगा। बुनियादी सरकारी स्वास्थ्य सेवाओं को नई ताकत मिलेगी। ये पहली बार है जब 2021-22 का बजट छापा नहीं गया है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक प्रारूप में जारी किया गया है। इस साल भी वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने बजट भाषण को बही खाते के रूप में ही ले जाने की अपनी परंपरा को जारी रखा। इसके लिए उन्होंने लाल रंग के पर्स नुमा बही खाते का इस्तेमाल किया। कोरोना महामारी के बीच सरकार ने 2021-22 के लिए स्वास्थ्य और कल्याण के क्षेत्र के लिए दो लाख तेईस हजार आठ सौ छियालीस करोड़ रुपए के बजट का प्रस्ताव रखा। इसमें मौजूदा वित्त वर्ष के चौरानवे हजार चार सौ बावन करोड़ रुपए के बजट परिव्यय की तुलना में एक सौ सैंतीस प्रतिशत का इजाफा प्रस्तावित है। वहीं वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने अपने बजट भाषण में अगले वित्त वर्ष के लिए कोविड 19 के टीके के लिए हाथ से पैंतीस हजार करोड़ रुपए के परिव्यय का प्रस्ताव भी रखा और देश भर में न्यूमोकोकल टीके को उपलब्ध कराए जाने की घोषणा भी की, जिससे हर साल पचास हजार से ज्यादा बच्चों की जान बचाई जा सकेगी। वित्त मंत्री ने 2021-22 के लिए आम बजट प्रस्तुत करते हुए कहा कि मैंने 2021-22 के लिए कोविड 19 टीके के वास्ते पैंतीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान रखा है। मैं जरूरत पड़ने पर और धन देने की प्रतिबद्धता जताती हूं। साथ ही उन्होंने कहा कि भारत पहले ही कोविड 19 के दो टीके के इस्तेमाल की मंजूरी दे चुका है और देश में जल्द ही वो दो और टीके को टीकाकरण अभियान में शामिल किया जा सकता है। वहीं वित्त मंत्री ने कहा कि केंद्र की एक नई योजना प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना लॉन्च की जाएगी। इस योजना पर छह सालों में करीब चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ खर्च होगा। खास खबर में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन और खबरों के लिए आप देखते रहिए Newz World India.